तो चलिए आइए अब हम लोग पढ़ते हैं लेसन। यहाँ पे हम लोग Preposition End Position के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए सबसे पहले हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं, उसके बाद हम लोग एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। तो लुक एट द फॉलोइंग। तुम किस पर हंस रहे हो? What are you laughing at? आपने किसको लिखा? Who did you write to? Whom did you write to? ऐसे प्रश्न बोधक वाक्य इंटेरोगेटिव सेंटेंस में प्रीपोजिशन प्राय अंत में आता है, जैसे at, to, to, laughing at, write to, write to. यही लड़का है जिससे मैं बातें करता हूँ। This is the boy that I talk to. यही है जिसे मैं खोज रहा था। This is what I was looking for. अगर एडजेक्टिव क्लॉज दैट से शुरू हो या कोई क्लॉज व्हाट से शुरू हो तो प्रीपोजिशन वाक्य में अंत में आता है। मुझे रहने के लिए घर है। I have a house to live in. बातें करने के लिए कोई आदमी नहीं है। There is no man to talk to. ऐसे वाक्यों के अनुवाद में अगर उपयुक्त प्रीपोजिशन अंत में नहीं दिए जाएं तो वाक्य का अर्थ स्पष्ट नहीं होगा। जैसे लिखने के लिए पेंसिल है, there is a pencil to write with. अगर विथ हटा दें तो इस वाक्य का सही अर्थ नहीं निकल पाएगा। आइए अब हम लोग एक्सरसाइजेस सॉल्व करते हैं, आपका कॉन्सेप्ट और अच्छे से क्लियर होगा। आगे देखिए, Exercise 80, translate into English. तुम किस वर्ग में पढ़ते हो? Which class do you study in? तुम किस चीज से लिखते हो? What do you write with? तुम किस चीज पर लिख रहे हो? What are you writing on? मैं लिखने के लिए कलम चाहता हूँ। I want a pen to write. यहाँ पे क्वेश्चन मार्क नहीं होगा, फुल स्टॉप होगा। बात करने के लिए एक आदमी है। There is a man to talk to. वे क्या देख रहे हैं?
What are they looking at? इस प्रकार का जीवन है जिसका वह आदी है। इसी प्रकार का जीवन है जिसका वह अभ्यस्त है। Such is the life of which he is used to. अब देखिए यहाँ पे तो आप which की जगह that भी यूज कर सकते हैं। Such is the life of that is to. आगे देखिए, लिखने के लिए मुझे कागज़ दो। Give me a paper to write on. बैठने के लिए स्टूल है। There is a stool to sit on. आप किस चीज से देखते हैं? What do you look at? काटने के लिए चाकू है। There is a knife for cutting. काम करने के लिए हम लोग को दो हाथ हैं। We have two hands to work for. ठीक है, तो इस तरह से हम लोग प्रीपोजिशंस एंडिंग में यूज करते हैं।